गुरु नानक देव जी का जन्म कब हुआ था? किस सन में गुरु नानक देव जी का जन्म हुआ था? तो गुरु नानक देव जी का जन्म हुआ था आपका चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में, ऑप्शन नंबर सी चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में गुरु नानक देव जी का जन्म हुआ था, ऑप्शन नंबर सी। कौन सा तत्व पुरातात्विक अवशेष के रूप में लोथल से नहीं पाया गया है? तो लोथल से कौन सा अवशेष नहीं पाया गया है? तो लोथल में आपका युगल शवाधान भी है, फारस की मोहरा भी है और लोथल एक बंदरगाह भी था। उत्तम किस्म की जौ लोथल से नहीं पाई गई है, ऑप्शन नंबर डी। उत्तम किस्म की जौ लोथल से नहीं पाई गई है। बंगाल के किस शासक ने उड़ीसा का एक भाग मराठों को दे दिया था? उड़ीसा का एक भाग मराठों को दे दिया था अली वर्दी खान ने, option number C. Ali Vardi Khan ने उड़ीसा का एक भाग मराठों को दे दिया था, ऑप्शन नंबर यहां पर आपका C Ali Vardi Khan right answer हो जाएगा, अली वर्दी खां। इनमें से किसने कहा था हुनुज दिल्ली दूरस्थ, मतलब दिल्ली अभी दूर है, तो दिल्ली अभी दूर है, ये कहा था निजामुद्दीन औलिया ने, ऑप्शन नंबर बी। निजामुद्दीन औलिया ने कहा था कि दिल्ली अभी दूर है। बंगाल का पहला विभाजन किस वर्ष हुआ था? तो बंगाल का सबसे पहला विभाजन हुआ था 1905 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर डी। बंगाल का सबसे पहला विभाजन हुआ था 1905 ईस्वी में, ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर। भारत की राजधानी जो है कलकत्ता से दिल्ली कब स्थानांतरित की गई थी? तो कलकत्ता से दिल्ली, जब अब कलकत्ता को कोलकाता कहा जाता है, कलकत्ता से दिल्ली 1911 में राजधानी स्थाप जो है स्थानांतरित की गई थी, ऑप्शन नंबर ए 1911 यहाँ पर राइट आंसर। ईसाई धर्म में सबसे प्रसिद्ध चर्चों में से एक सेंट पीटर्स बेसिलिका किस शहर में है? तो सेंट पीटर्स बेसिलिका ये आपका वेटिकन सिटी, वेटिकन शहर में है, ऑप्शन नंबर डी वेटिकन शहर में है सेंट पीटर्स बेसिलिका। हड़प्पा सभ्यता 2500 बीसी के आसपास विकास किया था, आज हम उन्हें क्या कहते हैं? तो हड़प्पा सभ्यता जो है आज का पश्चिमी भारत और पाकिस्तान का एरिया कहलाता है। हड़प्पा सभ्यता पश्चिमी भारत और पाकिस्तान के एरिया में विकसित हुई थी, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर। एरिया आप देखोगे अभी जो पश्चिमी भारत का एरिया है और पाकिस्तान, ये हड़प्पा सभ्यता वाला स्थल। सिंधु सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता किस युग की सभ्यता कहलाती है? तो सिंधु घाटी सभ्यता ये आपकी कांस्य युगीन सभ्यता कहलाती है, ऑप्शन नंबर डी। कांस्य युगीन सभ्यता कहलाती है सिंधु घाटी की सभ्यता, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर। बौद्ध तीर्थ स्थान दांत का मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो बौद्ध तीर्थ स्थान दांत का मंदिर ये आपका श्रीलंका में है, ऑप्शन नंबर बी। श्रीलंका में है दांत का मंदिर, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा यहूदी धर्म से संबंधित है? यहूदी धर्म।
तो यहूदी धर्म से यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, तोरा, ऑप्शन नंबर बी। तोरा जो है आपका यहूदी धर्म से संबंधित है, तोरा, ऑप्शन नंबर बी तोरा यहाँ पर राइट आंसर है प्रश्न के लिए। इनमें से कौन सा राजवंश दक्षिण भारत से संबंधित नहीं है? दक्षिण भारत से संबंधित नहीं है। तो यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, पाल राजवंश ये दक्षिण भारत से संबंधित नहीं है। ऑप्शन नंबर बी पाल राजवंश दक्षिण भारत से संबंधित नहीं है, राइट आंसर हो जाएगा। अजंता गुफा की चित्रकला भारत में किसके स्वर्णयुग का प्रमाण है? तो अजंता गुफा की चित्रकला भारत में बौद्ध धर्म के स्वर्णयुग का प्रमाण है, ऑप्शन नंबर ए बौद्ध धर्म के स्वर्ण युग का प्रमाण है, राइट आंसर। मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो मीनाक्षी मंदिर आपका तमिलनाडु में स्थित है, ऑप्शन नंबर ए तमिलनाडु में स्थित है मीनाक्षी मंदिर, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर तमिलनाडु राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। महाबोधि मंदिर संकुल भगवान बुद्ध से संबंधित चार पवित्र स्थलों में से एक कहाँ पर स्थित है? तो महाबोधि मंदिर संकुल ये आपका बिहार राज्य में पड़ता है, ऑप्शन नंबर ए बिहार में है महाबोधि संकुल मंदिर, ऑप्शन नंबर ए। गंधार कला किसके साम्राज्य में समृद्ध हुआ? गंधार कला, तो गंधार कला ये आपकी कुषाणों के साम्राज्य में समृद्ध हुई थी, ऑप्शन नंबर ए कुषाणों के साम्राज्य में गंधार कला समृद्ध हुई थी। किला जो काकतीय राजाओं द्वारा बनवाया गया था और कुतुबशाही राजवंश द्वारा पुनर्निर्मित कराया गया था, कौन सा किला था? तो काकतीय राजाओं ने बनवाया था और कुतुबशाही राजवंश ने पुनर्निर्मित कराया था। गोलकुंडा का किला, ऑप्शन नंबर ए गोलकुंडा का किला राइट आंसर है। अकबर की प्रशासनिक सीट इनमें से कौन सी थी? अकबर की प्रशासनिक सीट, तो अकबर की प्रशासनिक सीट यहां पर राइट आंसर हो जाएगा आपका दिल्ली थी, ऑप्शन नंबर सी दिल्ली अकबर की प्रशासनिक सीट थी, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर। महाराष्ट्र में अवस्थित मुरुड जंजीरा किला चारों ओर से किससे घिरा हुआ था? तो महाराष्ट्र में स्थित मुरुड जंजीरा किला ये चारों ओर से जल से घिरा हुआ है, पानी से घिरा हुआ है, चारों ओर से बीचों बीच किला है पानी के। इनमें से किस एक स्वतंत्रता सेनानी का मूल नाम मणिकर्णिका था? मणिकर्णिका, तो मणिकर्णिका रानी लक्ष्मीबाई जी का मूल नाम था, ऑप्शन नंबर डी रानी लक्ष्मीबाई जी का मूल नाम था मणिकर्णिका, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर राइट आंसर है रानी लक्ष्मीबाई जी।
दोस्तों देख रहे हैं क्वेश्चन कितने अच्छे हैं, ये आपके एग्जाम में पिछले कई सालों से पूछे जा रहे हैं। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, हमने आपके लिए दस हज़ार gk gs के एमसीक्यू क्वेश्चन आंसर बनाए हैं। दस हज़ार gk gs के क्वेश्चन आंसर जो एमसीक्यू के फॉर्मेट में चार ऑप्शन में, जो कि आप जो एग्जाम तैयारी कर रहे हो उसमें आ सकते हैं, हंड्रेड परसेंट चांसेस है आने के। और वो क्वेश्चन आंसर पीडीएफ है और पीडीएफ सबको व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। आप में से जिसको भी चाहिए व्हाट्सएप पर पीडीएफ मिल जाएगी। पीडीएफ जो है आपकी वो तीन सौ रुपये की है, लेकिन अभी एग्जाम चल रहा है तो केवल निन्यानवे रुपये में जो भी सक्षम है, जो भी ले सकता है वो ले ले, बाकी यूट्यूब से पढ़ो, बाकी जो जिसको लेना हो निन्यानवे रुपये में आपको दस हज़ार gk gs के क्वेश्चन मिल रहे हैं जो कि आपके एग्जाम में फंस सकते हैं। तो इनको पीडीएफ को लेने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर लेना। नंबर आपको पूरे वीडियो पर शो होगा, जब भी आप वीडियो छोड़ो उसके बाद आप कॉल कर लेना या स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, ठीक है।
लाला लाजपत राय का निवास स्थल बताइए। तो लाला लाजपत राय जी का निवास स्थल, यहाँ पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा Punjab, option number C Punjab राज्य से संबंधित है Lala Lajpat Rai ji. Option number C Punjab राज्य यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा लाला लाजपत राय जी के निवास स्थल। अभिनव भारत समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? अभिनव भारत समाज की स्थापना इनमें से किसके द्वारा की गई थी? तो अभिनव भारत समाज की स्थापना की गई थी आपकी विनायक सावरकर जी के द्वारा। Option number B Vinayak Savarkar ji के द्वारा अभिनव भारत समाज की स्थापना की गई थी। स्वतंत्रता संघर्ष के दौरान हुए असहयोग आंदोलन की परिकल्पना में क्या शामिल नहीं था? तो असहयोग आंदोलन की परिकल्पना में जो मशहूर हिंसा हो गई थी वो शामिल नहीं थी। मशहूर हिंसा शामिल नहीं थी असहयोग आंदोलन की परिकल्पना में, ऑप्शन नंबर सी। किस वर्ष दक्षिण अफ्रीका से महात्मा गांधी जी भारत वापस आए थे? तो महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस आए थे, सन था आपका 1915, ऑप्शन नंबर सी 1915 यहाँ पर राइट आंसर। 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रथम चरण के तहत नमक सत्याग्रह की महात्मा गांधी जी के नेतृत्व में मैराथन या मार्च किस स्थान से शुरू हुई थी? तो नमक सत्याग्रह स्टार्ट हुआ था आपका साबरमती से, ऑप्शन नंबर ए साबरमती से नमक सत्याग्रह स्टार्ट हुआ था और दांडी तक गए थे, option number A Sabarmati right answer शुरू हुआ था। साइमन कमीशन आयोग, साइमन आयोग का 1927 में बहिष्कार क्यों किया गया था? तो साइमन आयोग का बहिष्कार किया गया था, इसका रीजन था ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि आयोग में कोई भी भारतीय मूल का सदस्य नहीं था। ऑप्शन नंबर बी, आयोग में कोई भी भारतीय मूल का सदस्य नहीं था, ऑप्शन नंबर बी। भारत के संविधान के परिप्रेक्ष्य परिप्रेक्ष्य में दिए गए कथनों में से असंगत कथन को चिन्हित कीजिए। दिए गए कथनों में से असंगत कथन, तो संविधान के बारे में गलत कथन जो दिया गया है, दिया गया है आपका, यह एक वैधानिक दस्तावेज नहीं है। तो संविधान एक वैधानिक दस्तावेज है, यहाँ पर लिखा गया है कि नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी गलत दिया गया है। बाकी तीनों सही हैं। नियमावली पुस्तक है, भारत की नियमावली पुस्तक है, कानून शासन को कूटबद्ध किया गया है और मूलभूत राजनीतिक मूल्यों को भी प्रतिबिंबित किया गया है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर गलत आंसर। किस गवर्नर जनरल के समय भारत का स्वतंत्रता संघर्ष सिपाही विद्रोह हुआ था? तो भारत का स्वतंत्रता संघर्ष सिपाही विद्रोह ये आपका हुआ था लॉर्ड कैनिंग के समय, ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी। लॉर्ड कैनिंग के समय स्वतंत्रता संघर्ष सिपाही विद्रोह हुआ था, ऑप्शन नंबर डी। यजुर्वेद में यजुर का अर्थ क्या है? यजुर्वेद में यजुर का अर्थ क्या है? तो यजुर्वेद में यजुर का अर्थ है बलिदान, ऑप्शन नंबर सी। यजुर का अर्थ होता है बलिदान, ऑप्शन नंबर सी। निम्न में से किस वेद में बीमारियों का उपचार दिया गया है? बीमारियों का उपचार किस वेद में दिया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा अथर्ववेद में बीमारियों का उपचार दिया गया है, ऑप्शन नंबर डी। अथर्ववेद में बीमारियों का उपचार दिया गया है। प्राचीन काल में अवध को किस नाम से जाना जाता था? अवध को किस नाम से जाना जाता था? तो प्राचीन काल में अवध को कौशल प्रदेश के नाम से जाना जाता था, ऑप्शन नंबर ए कौशल प्रदेश के नाम से।
प्रसिद्ध बृहदेश्वर मंदिर कहाँ पर है? प्रसिद्ध बृहदेश्वर मंदिर, तो बृहदेश्वर मंदिर पड़ता है आपका तमिलनाडु राज्य में, ऑप्शन नंबर बी तमिलनाडु राज्य में है बृहदेश्वर मंदिर, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। तमिलनाडु स्थित महाबलीपुरम में इमारतों का समूह निर्मित किया गया है किसके द्वारा? तो तमिलनाडु में महाबलीपुरम में इमारतों का जो समूह निर्मित किया गया है पल्लवों के द्वारा निर्मित किया गया है, ऑप्शन नंबर डी पल्लवों के द्वारा ये इमारतों का समूह निर्मित किया गया है। कांचीपुरम में कैलाशनाथम मंदिर का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ? कांचीपुरम में कैलाशनाथम मंदिर का निर्माण पल्लवों के समय में हुआ था, ऑप्शन नंबर सी पल्लवों के समय में हुआ था। कितने शहरों में महाराजा जयसिंह द्वितीय ने जंतर मंतर का निर्माण करवाया? तो जंतर मंतर का निर्माण महाराजा जयसिंह द्वितीय ने पांच शहरों में कराया, ऑप्शन नंबर ए पांच शहरों में। निम्न में से किस वंश के शासकों को सुल्तान नहीं कहा जाता था? तो सुल्तान नहीं कहा जाता था मुगल वंश के शासकों को, ऑप्शन नंबर सी सुल्तान नहीं कहा जाता था, ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है, मुगल वंश के शासकों को। 1915-16 में स्थापित होम रूल लीग निम्नलिखित में से किसकी सहायक सहायक इकाई के रूप में काम करती थी? तो होम रूल लीग ये आपकी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सहायक इकाई के रूप में कार्य करती थी, ऑप्शन नंबर बी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की सहायक इकाई के रूप में कार्य करती थी। रोलेट एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? तो रोलेट एक्ट आपका 1919 में पारित किया गया था, ऑप्शन नंबर सी 1919 में रोलेट एक्ट को पारित किया गया था, राइट आंसर। जलियांवाला बाग नरसंहार किस वर्ष घटित हुआ था? तो जलियांवाला बाग नरसंहार 1919 में घटित हुआ था, ऑप्शन नंबर यहां पर अभी 1919 राइट आंसर हो जाएगा जलियांवाला बाग नरसंहार के लिए। किस तारीख को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ किया गया था? सविनय अवज्ञा आंदोलन, तो सविनय अवज्ञा आंदोलन 12 मार्च 1930 को स्टार्ट किया गया था, प्रारंभ किया गया था। 12 मार्च 1930 राइट आंसर हो जाएगा सविनय अवज्ञा आंदोलन के लिए। 1928 में गठित इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग के अध्यक्ष कौन थे? तो 1928 में गठित इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया जो लीग है इसके अध्यक्ष थे श्रीनिवास आयंगर जी, ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर हो जाएगा, Srinivasa Iyengar ji, option number C प्रश्न के लिए बिल्कुल सही आंसर है। बंगाल सती विनियमन अठारह भारत के किस गवर्नर जनरल द्वारा लाया गया था? तो बंगाल सती विनियमन अठारह ये आपका लाया गया था लॉर्ड विलियम बेंटिंक के द्वारा, option number B Lord William Bentinck यहाँ पर राइट आंसर है बंगाल सती विनियमन अठारह के लिए। किसने कहा था तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा? तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, ये जो वाक्य थे ये कहे गए थे सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा, option number D Subhash Chandra Bose ji के द्वारा ये कहे गए थे। कोणार्क मंदिर का निर्माण किसने कराया था? कोणार्क मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो कोणार्क का जो मंदिर है इसका निर्माण कराया था नरसिंह देव प्रथम के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी नरसिंह देव प्रथम ने कोणार्क मंदिर का निर्माण कराया था। निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी मृत व्यक्ति का स्मारक नहीं है? मृत व्यक्ति का स्मारक नहीं है। यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, चार मीनार किसी मृत व्यक्ति का स्मारक नहीं है, ऑप्शन नंबर सी चार मीनार किसी भी मृत व्यक्ति का स्मारक नहीं है। बीवी का मकबरा, ताजमहल और इतमाद उद्दौला का मकबरा स्मारक है।
सम्राट अशोक किसके उत्तराधिकारी थे? सम्राट अशोक इनमें से किसके उत्तराधिकारी थे? तो सम्राट अशोक आपके उत्तराधिकारी थे बिंदुसार के। ऑप्शन नंबर बी, बिंदुसार के उत्तराधिकारी थे सम्राट अशोक। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर। महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम क्या था? महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम क्या था? तो महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम था Chetak, option number B. Chetak Maharana Pratap के घोड़े का नाम था, option number B right. Rowlatt Act को किस वर्ष पारित किया गया था? रोलेक्ट एक्ट को किस वर्ष पारित किया गया? तो रोलेक्ट एक्ट को 1919 में पारित किया गया था, ऑप्शन नंबर ए, 1919 में रोलेक्ट एक्ट को पारित किया गया। अरुणा आसफ अली को कहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ध्वज फहराने के लिए याद किया जाता है? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के द्वारा ध्वज फहराने के लिए याद किया जाता है अरुणा आसफ अली को भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान, ऑप्शन नंबर डी, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान। वास्को डी गामा कब भारत आया था? वास्को डी गामा कब भारत आया था? तो वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे में भारत आया था, ऑप्शन नंबर बी, चौदह सौ अंठानवे में वास्को डी गामा भारत आया था। आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन, इसका आंसर कमेंट करके बताना है कि बौद्ध गुफाओं के लिए प्रसिद्ध कार्ले किस राज्य में स्थित है? बौद्ध गुफाओं के लिए प्रसिद्ध कार्ले इनमें से किस राज्य में स्थित है? इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आपको बताना है। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपको रोज ही हम ऐसे क्वेश्चन ऐसे वीडियो लाते रहेंगे, तो प्लीज़ चैनल से जुड़ जाइए। और जिसको भी पीडीएफ चाहिए है नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क कर लेना, आपको वहां से पीडीएफ मिल जाएगी, व्हाट्सएप पर बात कर लेना। हम मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।